दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy चैनल पर स्वागत है। आज के टेस्ट योर नॉलेज की वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के टॉप 40 क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बार-बार रिपीट होते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिए, 40 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारत में पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से पता होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। तो दोस्तों पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? देखिए, पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा दोस्तों 21 वर्ष होती है, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू आता है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तिरुवनंतपुरम केरल में, यानी कि त्रिवेंद्रम में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री आता है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है, बेंगलुरु में, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, विश्व वन्य जीव कोष द्वारा किस पशु को प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या रहेगा, फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। पांडा को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer. Question number five आता है, भारतीय संविधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार दिए गए हैं? तो देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारे दोस्तों छह फंडामेंटल राइट्स हैं, मूल अधिकार हैं, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सात हज़ार के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी PDF है ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें complete GK, science, current affair और Computer आपको मिल जाती है। आप हमारी वेबसाइट व्हाट्सअप नंबर से भी इस PDF को परचेज कर सकते हैं। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा और बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, छठे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। सातवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों आठवां क्वेश्चन आता है, भारत में रेलमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? दोस्तों भारत में रेल मार्ग की कुल लंबाई sixty three thousand nine hundred seventy four kilometre है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। सेशन पसंद आ रहा है मेरे प्यारे दोस्तों तो लाइक कर देना और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में इस वीडियो को जरूर शेयर करना। टेस्ट योर नॉलेज की रेगुलर वीडियो होती है दोस्तों नौ बज के पंद्रह मिनट में रात में, ठीक है। नौवां क्वेश्चन है, अजंता की गुफाओं में आ, अंकित चित्रकारी किस धर्म से संबंधित है? और टेस्ट योर नॉलेज की मैंने अलग से प्लेलिस्ट भी बना रखी है, आप उस प्लेलिस्ट को चेक कर लेना, आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी। अभी तक 40 से 50 वीडियोस में हो चुकी हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर रहेगा आपका बिल्कुल सही है, बौद्ध धर्म, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, भगवान विष्णु को समर्पित पुरी आ, का जगन्नाथ मंदिर किस भारतीय राज्य में स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, उड़ीसा में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां आता है, किस मुगल बादशाह के शासन काल में चित्रकला अपनी चरम सीमा पर पहुंच गई थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है जहांगीर, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। बारहवां क्वेश्चन आता है, सन 1815 ईस्वी में कलकत्ता में सभा की स्थापना किसने की थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आ, बिल्कुल सही है, राजा राममोहन रॉय द्वारा, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने हिंदू तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया था? बताइए भाई। बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है, अगर आप लोगों का ऑप्शन है अकबर, ठीक है, सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, भारत में करेंसी नोट पर कि, आ, उसका मूल्य कितनी भाषाओं में लिखा होता है? बताइए जल्दी से। दोस्तों भारत में करेंसी नोट पर उसका मूल्य सत्रह भाषाओं में लिखा होता है, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर डी हो जाएगा भाई, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आता है, भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून से सबसे ज्यादा वर्षा होती है, यह मानसून सबसे पहले किस राज्य में प्रवेश करती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा केरल, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है, निम्नलिखित में से किस रोग की पहचान करने के लिए एलिसा परीक्षण किया जाता है? बताइए जल्दी से। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एड्स, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, क्रिकेट पिच में पॉपिंग क्रीज और स्टंप के बीच की दूरी कितनी होती है?
तो क्रीज और स्टंप के बीच की जो दूरी होती है दोस्तों वो कितनी होती है? चार फीट की होती है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से आ, या सॉरी निम्नलिखित में किस खेल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों ये किया जाता है किसमें? बिल्कुल सही है, बास्केटबॉल में, यानी कि 18 का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 आता है, सिंधु घाटी सभ्यता का एक विशाल स्नानघर किस स्थान पर मिला है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल मोहनजोदड़ो, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का। क्वेश्चन नंबर 20 आता है, भारत में प्रथम विद्युत रेल किस वर्ष चली थी? दोस्तों भारत में प्रथम विद्युत रेल किस वर्ष चली थी? तो राइट आंसर हो जाएगा 1925 में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, विद्युत रेल की बात की गई दोस्तों, ध्यान से सुन लेना भाई क्वेश्चन को, ठीक है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने गुप्त वंश की स्थापना की थी? इक्कीसवां क्वेश्चन, देखिए गुप्त वंश, वंश की स्थापना करने वाला दोस्तों कौन था? श्रीगुप्त ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Srigupta, option A right answer रहने वाला है। बाईसवां क्वेश्चन आता है, शून्य की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? जिन्होंने शून्य की खोज की और पूरी गणितीय संरचना को ही बदल दिया, उनका नाम बताइए दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो सभी को आना चाहिए दोस्तों, आर्यभट्ट जी ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 22 का। आई होप कि ये सेशन आपको पसंद आ रहा होगा, तो प्लीज़ लाइक करके शेयर कर देना भाई, ठीक है, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी। तेईसवां क्वेश्चन है, हुमायूं नामा पुस्तक की रचना किसने की थी? दोस्तों हुमायूं नामा पुस्तक की रचना जो है ये की थी गुलबदन बेगम ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा तेईसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। चौबीसवां क्वेश्चन आता है, नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, सभी, आ, सभी को आंसर बताना है। देखिए नीरज चोपड़ा का संबंध दोस्तों जेवलिन थ्रो से है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 24 का। 25 आता है, जून से सितंबर के दौरान तैयार होने वाली फसलें क्या कहलाती है? तो जो दोस्तों जून से सितंबर के दौरान तैयार होने वाली फसलें हैं उनको कहा जाता है खरीफ फसल, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा 25वें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। छब्बीसवां क्वेश्चन आता है, किस वायसरॉय ने विलय की नीति लागू की थी? तो किस वायसरॉय ने दोस्तों विलय की नीति जो है वो लागू की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने। किसने की थी दोस्तों? लॉर्ड डलहौजी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा छब्बीसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। सत्ताईसवां क्वेश्चन आता है, भारत का प्रथम वायसरॉय कौन था?
दोस्तों भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कनिंग, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। ठीक है, आपका अगला क्वेश्चन आता है, दूरदर्शन में रंगीन प्रसारण किस वर्ष आरंभ हुआ? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा हूं दोस्तों। क्वेश्चन है कि दूरदर्शन में रंगीन प्रसारण किस वर्ष आरंभ हुआ? तो ये हुआ था दोस्तों 1982 में। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बी राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 28%, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 29 का। क्वेश्चन नंबर 30 आता है, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर है। तो भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कौन दोस्तों क्या है? अप्सरा, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 30 का। क्वेश्चन नंबर 31 आता है दोस्तों, किस भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम माना जाता है? Very very important question mark कर लेना। अगर क्वेश्चंस का लेवल अच्छा लग रहा है ना, इस प्रकार के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है मेरी, इसको ना हर एक ग्रुप में शेयर करिए। थोड़ा सा सपोर्ट की जरूरत है, जितनी मेहनत हम कर रहे हैं उतने व्यूज नहीं आ रहे हैं, तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। मैं आपके लिए रेगुलर, मतलब सैटरडे संडे कोई भी दिन ऐसा नहीं होता जब जिस दिन वीडियो ना लेके आऊँ, हर रोज वीडियो मिलती है, तो प्लीज़ शेयर कर देना। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मणिपुर, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा इकतीसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। बत्तीसवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन कोयले की सर्वोत्तम किस्म है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा एंथ्रोसाइट। क्या हो जाएगा दोस्तों? एंथ्रोसाइट, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 32 का। 33 आता है, पृथ्वी तल के कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? 29.2% का, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 33 का। क्वेश्चन नंबर 34 आता है, भारत में डाक सूचकांक प्रणाली यानी कि पिन कोड प्रणाली का शुभारंभ किस वर्ष हुआ था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1972 में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 34 का। क्वेश्चन नंबर 35 आता है, तराइन का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था? दोस्तों तराइन का प्रथम युद्ध जो हुआ था ये हुआ था पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी, यानी कि ए राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 36 आता है, किस गुप्त शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो किस गुप्त शासक ने दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो राइट आंसर रहेगा कुमार गुप्त। क्या हो जाएगा दोस्तों? कुमार गुप्त, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 36 का। क्वेश्चन नंबर 37 आता है, किस मुगल शासक ने सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी? तो किस सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी? राइट आंसर हो जाएगा औरंगज़ेब ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, स्वतंत्रता के बाद देसी रियासतों के एकीकरण का उत्तरदायित्व किसे दिया गया था? दोस्तों ये दिया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी राइट आंसर, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आता है, कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में किस जैन संत की विशाल प्रतिमा स्थापित है? जल्दी बताइए दोस्तों। बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है गोमतेश्वर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर फोर्टी आता है, मुगल सम्राट अकबर ने नौ रत्नों में से एक टोडरमल का संबंध किस क्षेत्र से था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा हूं, एग्जाम में दोस्तों कई बार रिपीट हो चुका है। तो राइट आंसर रहेगा भू राजस्व व्यवस्था से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी का। ये थे चालीस क्वेश्चन। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं, टेस्ट का क्वेश्चन है, इसका आंसर हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर बताना है। क्वेश्चन है, हुमायूं नामा पुस्तक की रचना किसने की थी? मैं आशा करता हूं कि हर एक स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर हंड्रेड परसेंट कमेंट बॉक्स में जरूर बता देंगे। जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बता दीजिए। ये वीडियो आपको कैसी लगी एक छोटा सा फीडबैक कमेंट करके भी जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी तुरंत सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को ऑन रखेंगे तो आपके पास सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे। सात हज़ार के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है वो मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में परचेज कर लेना। इसमें complete GK, science, current affair और Computer मिल जाएगा। आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से इस PDF को परचेज कर सकते हैं।